आज हम बात करेंगे संविधान की, भारत के संविधान की। भारत में कुछ लोगों ने जानबूझकर बहुत सारे भ्रम संविधान को लेकर के खड़े किए और कुछ राष्ट्रीय विचार के संगठनों को लेकर के भी खड़े किए हैं। अमूमन कुछ लोग, ऐसे लोग जिन्होंने खुद संविधान का वर्षों तक विरोध किया, वे लोग जब ये कहते हैं कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ संविधान विरोधी है तो बड़ी हंसी आती है। संघ संविधान का कितना सम्मान करता है यह सब वैसे तो हम भली भांति परिचित हैं। राष्ट्रीय प्रतीकों के लिए संघ के लोगों ने कितना बलिदान दिया है ये भी हम भली भांति परिचित हैं। देश में, इस राष्ट्र में आस्था रखने वाला हर व्यक्ति, हर संगठन अपने देश के संविधान में आस्था रखता ही है। चलो आज आपको और अधिक स्पष्ट करने के लिए संघ संविधान के बारे में क्या सोचता है, इसके लिए आपको कुछ बयान सुनवा देते हैं। तो सुनिए सरसंघचालक जी को।
ये राष्ट्र है, इसको नकारने से सत्य को नकारने जैसा होगा और हानि होगी। और इसलिए अपने संविधानकारों ने भी राष्ट्र की इस भावात्मक एकता पर बल दिया है और पथदर्शक तत्व दिया है कि शासन का रवैया ऐसा रहेगा कि इस प्रकार की भावात्मक एकता जल्दी से जल्दी प्रस्थापित होगी। हम लोगों की एकता साधने वाला भाव कौन सा है? वही है प्राचीन काल से चलती आई हुई हमारी संस्कृति। भारत के प्रत्येक बच्चे को अपने संविधान के ये चार चैप्टर सबको बताने चाहिए। डिटेल्स फिर कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ पढ़ने वालों के लिए है, लेकिन भारत के बच्चों को, यानी एकदम प्राइमरी मत पढ़ाओ, समझ में नहीं आएंगे, लेकिन जो फॉर्मेटिव स्टेज है उनकी, उसमें उनको संविधान की प्रस्तावना, संविधान में नागरिक कर्तव्य, संविधान में नागरिक हक और अपने संविधान के मार्गदर्शक तत्व, ये सब क्या है, कैसे है, ये पढ़ाना चाहिए, क्योंकि वो धर्म है। हम लोग साथ चले, विविध लोगों लोग एकत्र रहे और भारत की उन्नति हो, उसी समय भारत की उन्नति से विश्व को कष्ट न हो, ये मन में रखकर उस संविधान की रचना की है और करने वाले सब हमारे लोग थे। उनके सामने क्या आदर्श थे? संविधान में जो चित्र उन्होंने क्रम से दिए हैं, उन चित्रों में वो व्यक्त होता है। आधुनिक जीवन में हमारे प्रजातांत्रिक देश में हमने एक संविधान का स्वीकार किया।
तो स्वीकार किया है तो क्या वो संविधान भी हमारे लोगों ने तैयार किया है ना। अपना संविधान अपने देश का कॉन्सेंसस है और इसलिए उस संविधान के अनुशासन का पालन करना ये सबका कर्तव्य है। संघ इसको पहले से मानता है। स्वतंत्र भारत के सब प्रतीकों के अनुशासन में उसका पूर्ण सम्मान करके हम चलते हैं। हमारा संविधान भी ऐसा एक प्रतीक है। शतकों के बाद हमको फिर से अपना जीवन अपने तंत्र से खड़ा करने का जो मौका मिला, उस पर हमारे देश के मूर्धन्य लोगों ने, विचारवान लोगों ने एकत्रित आकर विचार करके संविधान को बनाया है। वो ऐसे ही नहीं बना, उसके एक एक शब्द का बहुत खल हुआ है और उनको लेकर सर्वसहमति उत्पन्न करने के पूर्ण प्रयास के बाद जो सहमति बनी वो संविधान के रूप में अपने पास आई। उसकी एक प्रस्तावना है, प्रियम्बल है, उसमें नागरिक कर्तव्य बताए हैं, उसमें डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स है और उसमें नागरिक अधिकार दिए हैं। बाकी कानून वगैरह उसके आधार पर जो बने वो बदलते रहते हैं, उस बदलने का प्रावधान उस संविधान में है, वो चलते रहता। उसके लिए फोरम है भारत की संसद, उसके इंटरप्रिटेशन के लिए कोर्ट का मत लिया जाता है। यह व्यवस्था है, उस व्यवस्था में से चलेगा वो जैसा चलना है। लेकिन ये जो चार बातें हैं और कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस, वो हमारा कॉन्सेंसस है, उसको मानकर ही सबको चलना है, सबको चलना चाहिए, ऐसा हम मानते हैं, हम वैसा चलते हैं। मैं केवल प्रियम्बल पढ़ देता हूं। We the people of India, having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic. ये सोशलिस्ट सेक्युलर बाद में आया, सबको पता है, लेकिन अभी है तो उसको भी पढ़ा है मैंने। And to secure to all its citizens justice, social, economic and political, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status and of opportunity. अब आगे की और एक महत्व की बात है जिसको डॉक्टर अंबेडकर साहब ने अपने संविधान सभा के भाषण में कहा था, and to promote among them all fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation. संविधान सभा में उन्होंने कहा था कि हमारे आपस की लड़ाई के कारण विदेशी जीते और हमको गुलाम बनाया। मैं भाव बता रहा हूं, शब्द उनके हैं, आप पढ़ सकते हैं।
हमने बंधुभाव, अभी अभी भी हम संसद में बैठे परस्पर विरोधी कैंप में, एक दूसरे के विरोधी बनकर, ये तो तंत्र की मजबूरी है, लेकिन इन सब के बावजूद हम सब एक है, ऐसा बंधुभाव उत्पन्न हमने नहीं किया तो फिर कौन से दिन देखने पड़ेंगे बता नहीं सकते।
समाज जब तक सहयोग नहीं करता व्यवस्था यशस्वी नहीं होती। केवल डॉक्टर अंबेडकर साहब ने कहा था कि संविधान के द्वारा सबको आर्थिक स्वतंत्रता और राजनीतिक स्वतंत्रता का लाभ हुआ है, परंतु वो पूरा का पूरा मिले, अमल में आए, इसलिए सामाजिक स्वतंत्रता की आवश्यकता है और वो समाज की लानी पड़ेगी।
संविधान का प्रियम्बल देखिए, आज के आधुनिक शब्दों में हिंदुत्व की परिभाषा करनी है तो एक परिभाषा वो भी है। संविधान ऐसा क्यों बना? हम सब लोग, मैं जब हिंदू कहता हूं तो फिर से ये रिलीजन नहीं है, किस पूजा के लोग हैं इसका सवाल नहीं है। ये जो बड़ी बातें हैं वो सब भारतीय पंथ संप्रदायों में ऐसी ही है। सब पंथ संप्रदाय अपने शुरू होते हैं, दुनिया के मूल में एक तत्व है।